एक जंगल में एक बहुत ही खतरनाक शे रहता था क्योंकि वह जंगल का राजा था इसलिए वो कभी भी किसी को भी खा जाता एक दिन जब राजा अपनी गुफा में आराम कर रहा था तभी एक छोटे से चुहे की नजर शेर पर पड़ी आरे वाह इतना वड़ा शरी इतने वड़े वड़े पंजे इनके तो दाद भी बहुत नुकीले लग रहे हैं शेर राजा जी का दुख कोई मुकाबला नहीं कर सकता तव ही सब जानवर इनसे इतना धरते हैं चलो गुफा में अंदर चलके देखता हूँ जैसे ही चूहा शेर के पास पहुचा अचानक शेर की आँख पुल गई और उसने चूहे को दबोच लिया अरे वाह आज तो भोजन खुच चलकर मेरे पास आ गया मजा आ गया मुझे माफ कर तो राजाजी मैं तो गल्ती से आपके पास आ गया मुझे खा कर तो आपकी भूग भी रही मिटेगी हो सकता है हो सकता है मैं आपके कभी काम भी आ जाओ चूहे की ये बात सुनकर राजा की मन में तया आ गई और उसने कहा ठीक है वैसे भी मेरा पेट आज बहुत भरा हुआ है जाओ मैं तुम्हे छोड़ता हूँ लेकिन दुबारा ऐसी गल्ती मत करना और इस तरह चूहे की राजा ने जान बख्षती एक दिन राजा शेर भोजर की तलाश में नदी किनारे पहुचा बहाँ उसे शिकारियों ने अपने जाल में भसा लिया गुस्से में आकर शेर जोड़ जोड़ से दहार ने लबा ये तो राजा दी की आवाज है लगता है हमारे राजा किसी मुसीवत ने है तलो उनकी रक्षा करते हैं जोड़ी ने जब शेर को जाल में भसा देखा तो अपने दोस्तों के साथ तुरंक जाल को काट दिया और अपने राजा की जाल को बचा लिया शेर को खुला पाकर शिकारी भी भाग खड़े हुए उस दिन के साथ से शेर और चूहा अच्छी मित्र बन गए